तो गाइज एक बार फिर एक इम्पोर्टेंट अपडेट के साथ में मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज मैं इस चैनल के माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको RTE के तहत निःशुल्क प्रवेश प्रक्रिया 2023-24 की जो निःशुल्क प्रवेश प्रक्रिया है उसके संबंध में जानकारी देने जा रहा हूँ। इस वीडियो के माध्यम से आप इसकी शुरू होने की दिनांक, इसकी अंतिम दिनांक और उसके आवश्यक दस्तावेज है, कौन-कौन से दस्तावेज है, उसके संबंध में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो बने रहिए इस यूट्यूब चैनल पर। यदि वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो के लिए मुझे एक लाइक जरूर देना। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हर रोज़ ऐसे नए नए अपडेट सबसे पहले प्राप्त होती रहे। अब आपको इसको, इसका जो टाइम फ्रेम है, उस टाइम फ्रेम है वो सीधे मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो देख सकते हैं अभिभावक द्वारा ऑनलाइन आवेदन करने की जो दिनांक है वो 29 मार्च 2023 से है, यानी कि अभिभावक द्वारा जो ऑनलाइन आवेदन करने की जो डेट है वो 29 मार्च 2023 से ही शुरू हो रही है। ठीक है, 29 मार्च यानी कि आज से ही इसके जो आवेदन करने की प्रक्रिया है वो शुरू हो चुकी है। इसका जो ऑनलाइन आवेदन करने की जो अंतिम डेट रहेगी वो 10 अप्रैल 2023, यानी कि 29 मार्च से लेकर के 10 अप्रैल 2023 तक आपको इसका आवेदन करना ज़रूरी है। तो मैं आपको एक इम्पोर्टेंट बात बताने जा रहा हूँ, आप अंतिम दिनांक का इंतज़ार किए बिना आप समय से पहले इसका आवेदन कर लें, क्योंकि इसमें अब किसी भी प्रकार की डेट नहीं बढ़ाई जाएगी। अब आपको मैं सीधा आपको इसके जो आवश्यक दस्तावेज है वो बताने जा रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं RTE निःशुल्क प्रवेश प्रक्रिया 2023-24 आवेदन शुरू होने की जो दिनांक है 29 मार्च 2023 है। आवेदन की अंतिम दिनांक 10 अप्रैल 2023 है। ठीक है, इसके जो आवश्यक दस्तावेज है आधार कार्ड बच्चे का, माता पिता यानी कि तीनों का, ठीक है, आधार कार्ड तीनों का होना जरूरी है। दूसरे नंबर पर जन्म प्रमाण पत्र बच्चे का, ठीक है, बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र होना जरूरी है। जन आधार कार्ड ये एक इम्पोर्टेंट दस्तावेज है, जन आधार कार्ड परिवार का, ठीक है। राशन कार्ड, जाति प्रमाण पत्र एस सी, एस टी और ओ बी सी के लिए, ठीक है, ये जाति प्रमाण पत्र माता पिता या तो पिता के नाम, पिता का चल सकता है या स्वयं बच्चे का, ठीक है, यानी कि एस टी, एस सी और ओ बी सी के लिए जो जाति प्रमाण पत्र है वो बच्चे का या पिता का होगा तो चलेगा, ठीक है। छठे नंबर पर मूल निवासी प्रमाण पत्र बच्चे का या पिता का होगा तो चलेगा, ठीक है। सातवें नंबर पर विकलांग प्रमाण पत्र यदि है तो अन्य दस्तावेज जैसे कि कोई अन्य दस्तावेज आपके ऊपर लागू होते हो वो आप इस आवेदन प्रक्रिया में लगा सकते हैं, ठीक है। और एक आय प्रमाण पत्र जो इम्पोर्टेंट दस्तावेज है, आय प्रमाण पत्र जो इसमें बताया नहीं गया है, एक आय प्रमाण पत्र जो पिता के नाम से बनेगा वो एक इम्पोर्टेंट दस्तावेज है। तो आप इन सभी दस्तावेजों के साथ, मूल दस्तावेजों के साथ आप अपने नज़दीकी मित्र पर जा कर के आवेदन कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो इस वीडियो को आपके परिवार में जो गरीब परिवार हैं उनमें शेयर कीजिए, उनको शेयर कीजिए ताकि वो भी इसका आवेदन कर सके। तो आप आपको मैं इसके जो एज यानी कि बच्चे की आयु से संबंधित जो प्रक्रिया है, जो इसकी जो मैं आपको इसकी इस वीडियो के अंतर्गत मैं आपको बच्चे की जो डेट यानी कि एज कितनी होनी ज़रूरी है उसके संबंध में आपको जानकारी देने जा रहा हूँ। बच्चे की एज से संबंध में आपको मैं इसकी जानकारी देने जा रहा हूँ। तो तो बाई तेईस चौबीस में बच्चे की जो उम्र है, मिनिमम एज है वो तीन वर्ष है, यानी कि तीन वर्ष का होना ज़रूरी है, ठीक है। मैक्सिमम मैक्सिमम सात वर्ष, यानी कि मिनिमम सात तीन वर्ष होना ज़रूरी है और मैक्सिमम सात वर्ष से कम, वो भी इकतीस मार्च 2023 को, यानी कि इकतीस मार्च 2023 को तीन साल पूरे होने ज़रूरी है, बच्चे के तीन साल पूरे होने ज़रूरी है इकतीस मार्च 2023 को, और मैक्सिमम इकतीस मार्च 2023 तक सात वर्ष होना ज़रूरी है। यदि सात वर्ष से ऊपर है, इकतीस मार्च 2023 तक सात वर्ष से ऊपर है तो वो आवेदन नहीं कर सकता, यानी कि इकतीस मार्च 2023 को तीन वर्ष होने ज़रूरी है, मिनिमम तीन तीन वर्ष होने ज़रूरी है और मैक्सिमम सात वर्ष। तो आप एज का जो क्राइटेरिया है वो आप इस वीडियो में देख सकते हैं। तो please like and subscribe my YouTube channel.